जय श्री राधे कृष्ण। आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज सुनेंगे बुधवार भगवान गणेश जी की कथा। जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ बुधवार के दिन भगवान गणेश जी का पूजन करते हैं, कथा श्रवण करते हैं, इससे भगवान गणेश जी अपने भक्तों के ऊपर अति प्रसन्न होते हैं। भगवान गणेश जो कि प्रथम पूजनीय और विघ्नहर्ता है, किसी भी प्रकार के शुभ कार्यों में या मांगलिक कार्यों में सबसे पहले भगवान गणेश जी का पूजन किया जाता है। भगवान गणेश सभी प्रकार के संकटों को नष्ट करने वाले हैं तथा सुख और समृद्धि का आशीर्वाद प्रदान करने वाले हैं। प्रत्येक बुधवार के दिन भगवान गणेश जी का विशेष प्रकार से पूजन किया जाता है और भगवान गणेश अपने भक्तों के सभी प्रकार के मनोरथों को पूर्ण करते हैं। तो आइए सुनते हैं बुधवार के दिन भगवान गणेश जी की कथा। तो बोलिए प्रेम से भगवान गणेश की जय। एक गांव में एक भाई और बहन सब साथ साथ रहते थे। बहन का नियम था कि वह अपने भाई का चेहरा देखे बिना खाना नहीं खाती थी। हर रोज वह सुबह उठती थी और जल्दी जल्दी सारा काम काज करके अपने भाई का मुख देखने के लिए उसके घर आती जाती थी। एक दिन रास्ते में एक पीपल के नीचे गणेश जी की मूर्ति रखी देखी थी। उसने भगवान के सामने हाथ जोड़कर कहा कि मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पीहर सबको प्राप्त हो। यह कहकर वह आगे बढ़ जाती थी। जंगल के झाड़ियों के कांटे उसके पैरों में चुभ जाते थे। एक दिन भाई के घर पहुंची और भाई का मुख देखकर बैठ गई। तो भाभी ने पूछा कि पैरों में क्या हो गया है। यह सुनकर उसने भाभी को जवाब दिया कि रास्ते में जंगल की झाड़ियों के गिरे हुए कांटे पांव में चुभ गए हैं। जब वह वापस अपने घर चली गई तब भाभी ने अपने पति से कहा कि रास्ते को साफ करवा दो, आपकी बहन के पांव में बहुत सारे कांटे चुभ गए हैं। भाई ने तब कुल्हाड़ी लेकर सारी झाड़ियों को काटकर रास्ता साफ कर दिया, जिससे कि गणेश जी का स्थान भी वहां से हट गया। यह देखकर भगवान गुस्सा हो गए और उसके भाई के प्राण हर लिए। लोग अंतिम संस्कार के लिए जब भाई को ले जा रहे थे तब उसकी भाभी रोते हुए लोगों से बोली कि थोड़ी देर और रुक जाओ, उसकी बहन आने वाली है, वह अपने भाई का मुख देखे बिना नहीं रह सकती, उसका यह प्रत्येक दिन का नियम है। तब लोगों ने कहा कि आज तो देख लेगी, पर कल कैसे देखेगी। रोज दिन की तरह बहन अपने भाई का मुख देखने के लिए जंगल से निकली। तब जंगल में उसने देखा कि सारा रास्ता साफ किया हुआ है। जब वह आगे बढ़ी तो उसने देखा कि सिद्धि विनायक को भी वहां से किसी ने हटा दिया है। तब उसने जाने से पहले गणेश जी को एक अच्छे स्थान पर रखकर उन्हें स्थान दिया और हाथ जोड़कर बोली कि भगवान, मेरे जैसा अमर सुहाग और मेरे जैसा अमर पिहर सबको प्राप्त हो। फिर यह बोलकर आगे की ओर निकल पड़ी। तब भगवान सोचने लगे कि अगर इसकी नहीं सुनी तो हमें कौन मानेगा और हमें कौन पूजेगा। तब सिद्धि विनायक ने उसे आवाज दी कि बेटी, इस खेजरी की सात पत्तियां लेकर जा और उसे कच्चे दूध में घोलकर भाई के ऊपर छींटा मार देना, वह उठकर बैठ जाएगा। यह सुनकर जब बहन पीछे की ओर मुड़ी तो वहां कोई नहीं था। फिर भी यह सोचने लगी कि ठीक है, जैसा सुना वैसा ही कर लेती हूँ। फिर वह सात खेजरी की पत्तियां लेकर अपने भाई के घर पहुंची। उसने देखा वहां कई लोग बैठे हुए हैं। भाभी बैठी हुई रो रही थी, भाई की लाश रखी थी। तब उसने उस पत्तियों को बताए हुए नियम की तरह भाई के ऊपर इस्तेमाल किया। तब भाई उठकर बैठ गया। भाई बोला बहन से कि लगता है मुझे बहुत गहरी नींद आ गई थी। तब बहन बोली कि यह नींद किसी दुश्मन को भी न आए, और उसने सारी बातें अपने भाई और भाभी को बताई। इस प्रकार से सब मिलकर भगवान गणेश की, भगवान सिद्धि विनायक की जय जयकार करने लगे और भगवान गणेश का सभी मिलकर पूजन करने लगे। तो बोलिए प्रेम से भगवान गणेश की जय। इसी प्रकार से जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा के साथ भगवान गणेश जी का पूजन करते हैं, स्मरण करते हैं, इससे भगवान गणेश जी अति प्रसन्न होते हैं और अपना कृपा प्रदान करते हैं। तो आशा करता हूँ कि यह जानकारी आपको अच्छा लगा हो। ऐसे ही ज्ञानवर्धक जानकारियाँ प्राप्त करने के लिए हमारे इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को लाल बटन दबा करके subscribe करें, साथ में बेल आइकन घंटी को दबाएं ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय से मिलता रहे। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सुखी रहें और स्वस्थ रहें। जय श्री राधे कृष्ण। धन्यवाद।